हेलो स्टुडेंट्स सभी को गुडु मॉनिंग आज हम अक्सेसाइज 2.3 करेंगे जिसमें हम बहुपदों के विभादन के बारे में पढ़ेंगे सबसे पहले हम सदार्ण विभादन के बारे में पढ़ेंगे जैसे हमने 27 को विभादित करना है चार से तो चार ची के 24 यहाँ पर माइनस करते हैं रिमाइंडर बसता है अपने पास सेश्वल बचेगा तीन माल लेते हैं हमें पांच से विभादित करना है 38 को तो यहाँ पर पांच सते 35 माइनस करेंगे शेश्वल बचेगा तीन चार की गुणा 6 के 7 की और हमने 27 के नीचे लिखा फिर हम इसको माइनस करते हैं इसी प्रकार की प्रकिरिया हमें बहुपदों के विभादन में भी करनी होगी जैसे टू एक्स स्केर पलस थरी एक्स पलस वन को एक्स पलस टू से विभादित करें इसको हमें भी भादित करना है एक्स जमा दो से तो इसी प्रकार जिसको हमें भी भादित करते हैं उसको हम अंदर लिखते हैं और जिससे भी भादित किया जाता है उसको हम बाहर लिखते हैं 2x² पलस 3x पलस 1 को x पलस 2 से डिवाइड केजिए तो सबसे पहले हमें यहां 2 की आवसकता है यहां पर 1 है यहां 2 इसलिए हमें 2 की आवसकता है तो पर 2 लिखेंगे यहां x है यहां x की पावर 2 है इसलिए हमें x की पावर 1 की आवसकता होगी तो X की पावर एक यहाँ पे लिखेंगे फिर इन दोनों की हम गुणा करवाएंगे यानि 2X की गुणा करवानी है हमने X जमा 2 से 2X की गुणा X के साथ 2X की पावर 2 पलस 2 दुनी 4X तो 2X स्केर जमा 4X तो इसको हम नीचे लिखेंगे 2X स्केर जमा 4X फिर हम इसको माइनस करते हैं यानि घटाते हैं तो इसमें से कैंसल हो जाएगा 3 माइनस 4 यहां माइनस X बचेगा पलस एक को हम नीचे कहरी करते हैं तो सबसे पहले हमें यहां यहां पलस यहां माइनस तो हमें माइनस की आवसकता होगी यहां भी X है यहां भी X है इसलिए हमें एक की आवसकता होगी तो माइनस X एक की गुना दो के साथ दो यह माइनस यह पलस माइनस की गुना पलस के साथ माइनस अब हम घटाते हैं यानि माइनस करते हैं तो निशान क्या हो जाती है चेंज हो जाती है माइनस एक्स जमा एक्स ये कैंसल हो गया तो दो और एक तीन इसका सेश फल होगा तू एक्स माइनस उन ये भाग फल होगा इसको हम बोलते हैं पोसेंट इसको हम बोलते हैं रिमेंडर इसे हम बोलते हैं डिविडेंट यानि भाज्य इसको हम बोलते हैं भाजक यानि डिवाईजर जब हम डिवाईजर की मिल्टिप्लाई कोशेंट के साथ करते हैं और पलस रिमेंडर करते हैं तो हमें डिविडेंट प्राप्त होता है यानि हम बोल सकते हैं भाज्य ब्राबर, भाजक, गुना, भागफल, जमा, सेशफल तो यह फार्मुल्ला बन जाता है डिविडेंट डिविडेंट को हम लिखते हैं पी एक्स, ब्राबर, भाजक यानि, डिवाइजर इसको हम लिखते हैं जी एक्स, इंटू, कोशेंट, इसको हम लिखते हैं क्यू एक्स, पलस, रिमेंडर इसको हम लिखते हैं और एक्स, तो यह यहां से फार्मुल्ला आपनी याद रखना है तो हमारे पास हैं एक्सेसाइज टू पॉइंट थरी का क्वेस्टन नमबर फर्ष्ट विभादन अलगोर्थम का प्रयोग करके पी एक्स को जी एक्स से भाग देने पर भागफल तथा सेशफल ग्यात कीजिए पी एक्स बराबर है एक्स क्यूब माइनस थरी एक्स स्केर पलस फाइव एक्स माइनस थरी और जी एक्स इकुल है एक्स स्केर माइनस टू यहां हमारे पास PX को हमें विभाजित करना है PX है X3 माइनस 3X स्केर पलस 5X माइनस 3 GX है X स्केर माइनस 2 यहां X की पावर 2 यहां X की पावर 3 इसलिए हमें X की एक और पावर गया सुकता होगी तो X की पावर 1 लेंगे तो इसकी गुना इसकी साथ करवानी है यानि X की गुना करवानी है X स्केर माइनस 2 से तो यह X की पावर 3 पलस की गुना माइनस के साथ माइनस 2X तो X क्यूब माइनस 2X और X वाला हमने X के नीचे ही लिसना है तो यहाँ माइनस करेंगे तो निशान चेंज हो जाते है यहाँ से एक एंसल हो जाता है 0 बचे का माइनस 3 X स्केर 5 और 2 7 X माइनस 3 और यह ध्यान दें कि यहाँ हमने पावर के कोर्डिंग ही लिखना है जैसे यहाँ X की पावर 1 है यहाँ X की पावर 2 है तो X की पावर 2 को हम पहले लिखेंगे यहाँ हमें पलस है यहाँ माइनस है तो माइनस के ओ सकता है इसलिए हम लिखेंगे यहाँ पर माइनस यहाँ 1 है यहाँ 3 तो हमें 3 के ओ सकता होगी यहाँ X स्केर यहाँ भी X स्केर इसलिए हमें कोई भी x या x square की आप सकता नहीं है तो 3 की गुना करते हैं हम x square minus 2 से minus 3 की गुना करवानी है हमने x square minus 2 से minus 3 x square minus गुना minus plus 3 गुनी 6 minus 3 x square plus 6 यहां पर यह एक constant term है और इसको हम constant term के ही नीचे लिखेंगे तो minus करने पर यह निशान change हो जाते हैं तो यह cancel होगा और first term हमेशा से ही cancel होगी हर question में cancel होगी तो 7 x minus 3 minus 6 यानि minus 9 अब हमें यहां x की power 2 है यहां x की power 1 है जब भी यहां इस से power कम हो जाती है तो वही अपना सेशफल होती है यानि अपना reminder होती है तो पहली part में भागफल x minus 3 यह होता है भागफल और सेशफल 7 x minus 9 है तो इसी परकार हम part 2 को करेंगे पी x से बराबर है x की power 4 minus 3 x square plus 4 x plus 5 जी x दिया है हमें x की power 2 plus 1 minus x तो सबसे पहले हम इसको power के according लिखते हैं यहनि x square minus x plus 1 तो g x से विभाजित करना है तो g x दिया है हमें x square minus x plus 1 इसको हम भाग करेंगे सबसे पहले हमें x square किया हो सकता है क्योंकि यह x की power 2 यह x की power 4 तो हम x की power 2 लेंगे इसके गुणाई भी पूरे के साथ करवानी हैं तो x की power 4 हो जाएगा यहां 2 और यहां x की power 1 तो x की power 3 लेकिन इस बहुपद में x की power 3 नहीं है इसलिए हम इसको अलग से लिख लेते हैं x की power 3 माइनस की गुणा पलस के साथ माइनस तो इसके आगे हम लगाएं x माइनस x square की multiply करवानी है अब 1 के साथ तो पलस x square अब माइनस करते हैं माइनस करने पर sign change हो जाते हैं यह cancel हो जाता है 3 x square और x square इनके हमने coefficient यानी गुणांकों को जोड़ना है यह हो जाएगा माइनस 4 और 7 में x square फिर हमने लिखना है 4 x पलस 5 अब x की power 3 पलस का हमने पीछे नहीं लिखना इसको हमने आप में लिखेंगे तो यहाँ पर x की power 2 यहाँ x की power 3 है यहाँ 2 यहाँ पर 3 इसलिए x की power 1 की आप सकता है तो x की power 1 1 को लिखो यहाँ पर या ना लिखो तो इसकी गुणा हम इसकी साथ करवाते हैं तो x की power 3 माइनस x square पलस x अब हम इसको माइनस करते हैं यह कैंसल हो जाता है चार पलस एक माइनस चार जमा एक यानि माइनस तीन x square चार में से माइनस करेंगी एक को माइनस 3 x पलस आगे हैं पांच अब यहाँ पर हमने पलस हैं यहाँ माइनस है तो माइनस की आउसकता होगी और 3 की भी आउसकता है यहाँ भी x की power 2 यहाँ भी x की power 2 इसलिए हमें किसी भी x की आउसकता नहीं है तो माइनस 3 x square तीन की गुना x के साथ तीन x यह माइनस यह भी माइनस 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 हो जाएगा यह पलस सोरी यहाँ पर चार x माइनस x यहाँ बचेगा पलस थरी x तीन एकम तीन माइनस की गुना पलस के साथ माइनस अब हम इसको माइनस करते हैं यह पलस यह माइनस और यह पलस यह cancel हो जाएगा थरी x माइनस x यह भी 0 पांच जमा तीन आठ यहनि आठ हमारा क्या है सेशफल है यहनि हम इसको बोल सकते हैं यह रिमाइन्डर है यह अपना भागफल और यह अपना होता है भाचे है और यह इसको हम बोलते हैं भाजक तो इस क्वेस्टन में अपना सेशफल आठ और भागफल एक्स स्केर पलस x माइनस थरी पार्ट थरी है पी एक्स ब्राबर एक्स की पावर चार माइनस पांच एक्स जमा चे जी एक्स दिया है दो माइनस एक्स तो इस प्रस्ण का आप स्वम अभ्यास करेंगे यहां से आप इसको हम पावर के अक्स लिखेंगे माइनस एक्स जमा दो लेकिन यह कहना गलत होगा कि एक्स माइनस दो कि एक्स को पहले लिखेंगे बाद में दो को लेकिन यहां पर एक्स के आगे चिन है जो वो माइनस का है इसलिए इसको इसके साथ ही रखेंगे यहां दो पलस है तो इसको हम पलस दो करेंगे तो इस प्रकार हम इसको भी भाजित करेंगे कि माइनस एक्स जमा दो एक्स की पावर चार माइनस पांच एक्स जमा छे तो आप इसका स्यों अभ्यास कीजिए अमीद है आप इसको अच्छे तरीके से कर सकेंगे कि क्वेस्टिन नंबर दो में आपको दिया है पहले बहुपद से दूसरे बहुपद को भाग करके जांच किजिए कि क्या प्रथम बहुपद दुवीतिय बहुपद का एक गुननखंद है सबसे पहले हम गुननखंद के बारे में जानेंगे हमाल लेते हैं आप अठारा को भाग करते हैं तीन से तो तीन चीक के अठारा माइनस करते हैं तो सेशपल हमें प्राप्त होता है जीरो माल लेते हैं हम 26 को डिवाइड करते हैं हम 4 से 4 चीक के 24 माइनस करेंगे तो सेशपल हमें 2 प्राप्त होगा यदि हम 26 को विवाजित करते हैं दो से 2 चीक करते हैं दो दूनी 4 माइनस किया एक बचेगा 2 अठे 16 सेशपल हमें 0 प्राप्त होगा जब भी हम सेशपल 0 प्राप्त करेंगे तो 18 का गुन खंड होगा 3 यदि कोई संख्या दी गई संख्या से भी भाजित करें तो सेशपल 0 प्राप्त होता है तो दी गई संख्या उसका गुन खंड होगी अठारा के गुणन खंड हैं एक, तीन, छे, नो और श्वम अठारा क्योंकि इन सबी से भाग करने पर सेशफल जीरो प्राप्त होगा बारा के गुणन खंड हैं एक, दो, तीन, चार, छे, और श्वम बारा क्योंकि दो शिके बारा सेशफल जीरो तीन चोक के बारा, चार तीए बारा, दो शिके बारा और बारा एकम बारा इसी प्रकार हम question number 2 में करेंगे कि ये जांच करेंगे कि पहला बहुपद को विभाजित करना है, पहले बहुपद सेव भाग करना है दूसरे बहुपद को और जांच किजिए कि पहला बहुपद दूसरे बहुपद का वो नखंड है question number 2 का first part है अपने पास, t square minus 3 and 2t की पावर 4 plus 3t cube minus 2t square minus 90 minus 12 तो इसको हमें भी भाजित करना है, t की पावर 2 minus 3 से यहां पर हमें सबसे पहले 2 की आव सकता है, तो हम 2 लिखेंगे, यहां t की पावर 2, यहां t की पावर 4 तो t की पावर 2 की हमें आव सकता है, तो इसकी गुणा करेंगे, 2t की पावर 4, 2 की गुणा 3 के साथ 6t square तो हम t square के नीचे लिखेंगे, तो यहां 6t square पलस के गुणा minus के साथ minus हो जाएगी, अब हम इसको minus करते हैं, तो निशान change हो जाएगे, यह cancel होगा, तो 3t की पावर 3, 6 में से 2 minus करेंगे, 4t square minus 9t minus 12, तो सबसे पहले यहां पर 3 की आव सकता है, तो हम 3 लिखेंगे, यहां t की पावर 2, यहां t की पावर 3, तो हमें t की पावर 1 की आव सकता है, तो इसकी गुणा करेंगे, 3t की पावर 3, 3 तिया 9t, 9t के नीचे लिखेंगे, पलस की गुणा minus के साथ, minus, अब हम इसको minus करेंगे, निशान change हो जाएगे, यह cancel होगा, तो 4t की पावर 2, यह भी cancel हो जाएगा, क्यूंकि यह minus 9, यह plus 9, अगे है minus 12, अब हमें 4 की आव सकता है, तो 4 लिखेंगे, 4t स्केर, यहाँ पर t स्केर है, यहाँ भी t स्केर है, इसलिए हमें कोई भी टी की अवसकता नहीं है, 4t स्केर, 4 तिये 12, पलस की गुणा minus के साथ, minus, अब हम इसको minus करेंगे तो, निशान change हो जाएगे, यह भी cancel और यह भी cancel 0, शेशफल होगा है, यानि reminder होगा अपना 0, जब reminder 0 है, तो इसलिए t की पावर दो minus 3t, एक गुनन खंड है, यानि यह क्या है, factor है, कि इसका इस दिये गए बहुपद का, जब भी शेशफल 0 बचता है, तो यह है, गुनन खंड होगा, दिये गए बहुपद का, तो इसकी के साथ, question number 2 का, part 2 है, पहला बहुपद दिया है, x की पावर 2, पलस 3x, पलस 1, दूसरा बहुपद दिया है, 3x की पावर 4, पलस 5x की पावर 3, माइनस 7x की पावर 2, पलस 2x, पलस 2, तो हमें पहले बहुपद से विभादित करना है, दूसरे बहुपद को, 3x की पावर 4, पलस 5x की पावर 3, माइनस 7x की पावर 2, पलस 2x, पलस 2, तो सबसे पहले हमें, 3 की आवसकता होगी, तो यहां 3 लिखेंगे, यहां x की पावर 2, यहां x की पावर 4, तो x की पावर 2 की आवसकता है, तिन दून्दों की गुणा करेंगे, 3x की पावर 4, 3 की गुणा 3 के साथ, 9x की पावर 1 यह और 2 यह, x की पावर 3 हो जाएगे, तो 3 की आवसकता है, 9x की पावर 3, 3 एकम, 3x स्केर, 3x स्केर, अब हम इसको माइनस करते हैं, तो साइन चेंज हो जाएंगे, यह कैने से लो जाएगा, पलस 5, माइनस 9, यह होगा, माइनस 4, और x की पावर 3, माइनस 7, माइनस 3, यह हो जाएगा, माइनस 10, और 7 में, x स्केर, पलस 2x, पलस 2, अब हमें सबसे पहले माइनस की आवसकता है, तो यहाँ हम माइनस लिखेंगे, चार की आवसकता है, तो चार लिखेंगे, x की पावर 2, x की पावर 3, तो हमें x की आवसकता है, यहाँ पावर 2, यहाँ पावर 1, पावर 3, और माइनस 4, पलस की गुना माइनस के साथ माइनस, 4 तीए 12, x की गुना x के साथ, x की पावर 2, 4 एकम, 4, x माइनस की गुना पलस के साथ माइनस, अब हम इसको माइनस करते हैं, तो निशान चेंज हो जाएंगे, यह कैंसल हो जाएगा, माइनस 10, जमा 12, यह हो जाएगा, 2, x स्केर, 2 और 4, 6 x, अगे है, पलस, 2, अब हमें यहाँ, 2 की आव सकता है, तो 2 लिखेंगे, 2 x स्केर, इसकी गुना अब इसके साथ करनी है, 2 की गुना करनी है हमें, 2 x स्केर, 3 x पलस, 1, 2 एकम, 2 x, स्केर, 2 तिया, 6 x, 2 एकम, 2, यह भी पलस, यह भी पलस, अब हम इसको माइनस करते हैं, तो निशान चेंज हो जाएंगे, यह कैंसल हो जाएगा, 6 में से 6, 0, 2 में से 2 गटाएंगे, तो 0, तो यहाँ सेजफ़ल, यानि रुमेंडर, 0 है, इसलिए यहाँ, फैक्टर है, यानि गुना खंद है, इस दिये गए बहुपद का, क्वेस्टन नमबर दो का, तीसरा पार्ट आप खुद करेंगे, उमीद है आप उसे अच्छे तरी किसे कर पाएंगे, यदि सेजफ़ल 0 बастा है, तो पहला बहुपद दूसरे बहुपद का, गुना खंद होगा, यदि सेजफ़ल 0 नहीं बसता, तो दूसरे बहुपद का, पहला बहुपद गुना खंद नहीं है,